हेलो गाइस, तो एक बार फिर से आपका great option Guru the real partner in your real trading हमारे इस रेवोल्यूशनरी प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। तो आपको याद होगा हमारे लास्ट वीडियो में हमने अपनी जो नई स्ट्रेटजी है Banknifty ultimate weekly profit generating strategy का INTRODUCTION दिया था और बहुत से जो ट्रेडर ने उसके बाद इस स्ट्रेटजी को ज्वाइन भी किया और प्रॉफिट भी जो है इस स्ट्रेटजी से बनाना स्टार्ट कर दिया है। तो आज इस वीडियो में हम उन ट्रेडर्स के कुछ आपको रिव्यू और टेस्टिमोनियल भी दिखाएंगे और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे एक रियल केस स्टडी के द्वारा कि हमारी जो Nifty और Banknifty की जो स्ट्रेटजीज है उनका जो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है उसके पीछे सीक्रेट क्या है, The SECRET of Generating Lifetime Income by option trading। तो ये आप इस वीडियो में देखने जा रहे हैं एक रियल केस स्टडी के द्वारा। तो तैयार हो जाइए, आज का ये वीडियो आपकी ट्रेडिंग में एक नया टर्निंग पॉइंट और गेम चेंजर साबित हो सकता है। तो गाइस सबसे पहले स्ट्रेटजी की बात करते हैं। हमारी जो स्ट्रेटजी है, our strategy is based on the only scientific thing available in the market. तो जो साइंटिफिक थिंग है मार्केट में क्या है, that's theta. It's also called time decay. Option का जो टाइम डिके है वो एक साइंटिफिक है और we capitalizing this edge every single day in our trading. इस एज को हम अपनी जो ट्रेडिंग में, हम अपनी स्ट्रेटजी में हर रोज जो है इसको जो है कैपिटलाइज करते हैं, इसको यूटिलाइज करते हैं। और थोड़ा और जानते हैं कि टाइम डिके का जो options पे क्या इम्पैक्ट होता है। देखिए थीटा एक ग्रीक्स है, जैसे ऑप्शन की प्राइसिंग पर जो है ग्रीक्स का इम्पैक्ट होता है, जिसमें डेल्टा है, वेगा है और थीटा है। ये जो तीन जो है मेजर ग्रीक्स है जिनका ऑप्शन की प्राइसिंग पे इम्पैक्ट होता है। आगे की ट्रेडिंग में आप इन सभी के बारे में हम आपको डिटेल में जो है प्रैक्टिकल है वो आपको सिखाएंगे, बताएंगे। तो फिलहाल जान लीजिए कि इस पे जो सबसे जो साइंटिफिक है वो है थीटा। आप ये जो ग्राफ देख रहे हैं इसमें आपको ये जो दिखाई दे रहा है इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू, ये जो रेड में है इंट्रिंसिक वैल्यू और ये जो ग्रीन में आपको दिखाई दे रहा है टाइम वैल्यू। हर एक ऑप्शन का, हर एक स्ट्राइक प्राइस का एक इंट्रिंसिक वैल्यू होता है और एक टाइम वैल्यू होता है। लेकिन जैसे जैसे हम एक्सपायरी के नज़दीक आते जाते हैं, 1 वीक 2 डेज एक्सपायरी, तो टाइम वैल्यू आप देख रहे हैं कि टाइम वैल्यू जो है लगातार जो कम हो रही है, डे बाय डे जो कम हो रही है। इसको आप इस तरह समझ सकते हैं कि जैसे एक आइस क्यूब है, जैसे आइस क्यूब है वो धीरे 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 पिघलता जाता है और ख़त्म हो जाता है। एक ऐसा समय आता है जबकि आइस क्यूब पूरी तरह जो है पानी में तब्दील हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। उसी तरह एक्सपायरी वाले जो दिन है, टाइम वैल्यू लास्ट में जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और Banknifty में तो ये और भी जो है रैपिडली काम करती है, क्योंकि Banknifty में तो आपको मालूम है जो वीकली वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं और सिर्फ 4-5 दिन का, 5 दिन का ही टोटल जो है उसमें जो है एक ट्रेडिंग का जो है डेज होते हैं हमारे पास। और सम टाइम तो उसमें से भी कई बार कोई हॉलीडे आ गया तो कई बार 3 दिन और कई बार 4 दिन का भी एक्सपायरी होता है। और इसके बारे में हम देखते हैं हाउ थीटा और time decays works. Theta is about the price of call and put will decrease every single day as options approach its expiration day. ये जो ग्रीक्स का आप वैल्यू देखेंगे ना, जब अब कोई भी हमारा जो ऑप्शन का जो पोजीशन होता है तो उसका हम ग्रीक्स देखते हैं तो उसमें एक थीटा का वैल्यू होता है। तो वो वैल्यू क्या इंडिकेट करता है कि कॉल और पुट का जो प्रीमियम है वो कितना डिक्रीज होगा डेली बेसिस पे ऑप्शन का, जैसे जैसे ऑप्शन जो है एक्सपायरेशन के नज़दीक जाएगी। तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि ये जो थीटा है या जो टाइम डिके है is the number one enemy for the option buyers. On the other hand it is usually the best friend of option sellers. मैं जानता हूं कि जो भी लोग Option trading करते हैं वो ये थीटा के बारे में जानते होंगे, ये कोई सीक्रेट नहीं है, सभी लोग इसके बारे में जानते होंगे। लेकिन कितने लोग हैं जो इस साइंटिफिक वेपन का अपनी ट्रेडिंग में प्रॉफिट बनाने के लिए रेगुलर इस्तेमाल करते हैं? मैं आपको बताता हूं कि हम अपनी ट्रेडिंग में किस तरह इस साइंटिफिक वेपन का जो है डेली बेसिस पे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये आप जो रियल ट्रेडिंग का जो एक स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, ये है फर्स्ट नवंबर का, इस मंथ का जो शुरुआत हुआ और ये जो हमने उस दिन प्रॉफिट बुक किया। और ये देखिए पोजीशन क्या था, ये जो पोजीशन था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का पुट जो है ये ओपन क्वांटिटी ये सेल, और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड का पुट ये सेल। और ये जो आ, सारे जो आप देख रहे हैं ये देखो सेलिंग, सेलिंग की हमारी पोजीशन है और सेलिंग की पोजीशन का हमने जो है प्रॉफिट बुक किया। आ, ये ओपन रेट आप देख रहे हैं 296 और 366, और ये इसको हमने जो है बाय बैक किया 13 और 21 पे, और ये देखिए कितना प्रॉफिट इन दोनों पोजीशन से ओवरऑल जो प्रॉफिट है ये आप देख रहे हैं जो हमने बुक किया। तो आपने देखा ये जो सारे का सारा जो प्रॉफिट है ये टाइम डिके थीटा, थीटा की पावर है जो उसकी बदौलत जो है ये जो प्रॉफिट है ये जनरेट हुआ। अब आप पूछेंगे कि हंस जी हमने तो ऐसा सुन रखा है कि ऑप्शन जो सेलिंग है वो अनलिमिटेड रिस्क और लिमिटेड प्रॉफिट वाला स्ट्रेटजी होता है, और जो ऑप्शन बाइंग है वो लिमिटेड रिस्क और अनलिमिटेड प्रॉफिट वाला होता है। तो आप बिल्कुल सही है, जो सेलिंग का जो स्ट्रेटजी होता है दे हैव अनलिमिटेड लॉस का जो प्रोपोजिशन उसमें होता है if you don't know how to manage it. बिल्कुल सही है। और हमारा जो एक वीडियो भी है इस पे, उस वीडियो का मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में नीचे हम आपको दे देंगे, शुड यू बाय ऑप्शन और सेल ऑप्शन। और ऐसा भी नहीं है कि हम सिर्फ सेलिंग की जो स्ट्रेटजी है वही सिर्फ यूटिलाइज करते हैं। आगे मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये देखिए नेक्स्ट जो है ये हमने जो फ्राइडे को नेक्स्ट वीक का जो ट्रेड स्टार्ट किया, इसमें देखिए ये जो बाइंग है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का जो बाइंग है और उसके आगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड का सेलिंग और ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का ये जो सेलिंग है। और ये जो सेटअप है इसको लैडर स्प्रेड बोलते हैं, जहां पर एक पीछे जो है deep in the money buy करके हम आगे जो है दो स्ट्राइक प्राइस को सेल करते हैं। हमारी स्ट्रेटजी में बाइंग और सेलिंग का जो है एक कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन उसका जो है जो टोटल पोर्टफोलियो होता है वो डेफिनेटली जो है थीटा फ्रेंडली होता है। नेक्स्ट आपको दिखाता हूँ, देखिए तीन ही दिन का इस बार जो है ट्रेडिंग जो था, वीक का जो एक्सपायरी था, ये सिक्स नवंबर को इस स्ट्रेटजी का ये जो प्रॉफिट है हमने बुक किया।
ये आप देख रहे हैं। और इस स्ट्रेटजी में कुछ भी जो है इस बार जो है एडजस्टमेंट करने का ज़रूरत नहीं पड़ा क्योंकि तीन ही दिन था और ये जो सेटअप हमने लगाया था इस सेटअप ने ही हमें जो है प्रॉफिट दिला दिया। और ये देखिए इसमें जो सबसे ज़्यादा जो फिर इसका जो एक कह लीजिए कि बेनिफिशरी था वो थीटा ही था। 80 पॉइंट पे जिस स्ट्राइक प्राइस को हमने सेल किया था तो उसको जो है दोबारा से हमने जो बुक किया फाइव सेवेंटी फाइव पॉइंट हमें यहाँ से मिला और 192 पे जिसको सेल किया था 138 पे इसको बुक किया और जो हमारा बाइंग था बाइंग का वैल्यू भी तब बढ़ गया था, इधर से भी प्रॉफिट हुआ। तीनों ही स्ट्राइक प्राइस ने प्रॉफिट दिया और कुल मिला के ये हमारा प्रॉफिट हुआ। मार्केट डायनामिक है, मार्केट का जो सिनेरियो होता है, जो सेंटीमेंट होता है वो चेंज होता रहता है, तो उसके अकॉर्डिंगली जो है ये जो सेटअप बनाए जाते हैं। तो ऑप्शन डाटा का एनालिसिस भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ये this is more reliable than any charts and indicator. ये चार्ट्स और इंडिकेटर से ज़्यादा रिलायबल है। क्यों? क्योंकि यहाँ से हमको सबसे पहले जो है सप्लाई और डिमांड का पता चलता है, कहाँ पर जो है जो पैसा जो है लग रहा है, किस स्ट्राइक प्राइस पे ज़्यादा वॉल्यूम है। तो जो चार्ट है इसके बाद बनेंगे, जो कैंडल बनेगा इस डाटा के बाद बनेगा सेकंड पॉइंट पर, और जो इंडिकेटर है आपके जो इंडिकेटर है वो थर्ड, कोई भी जो इंडिकेटर है वो तीसरे नंबर पे आता है प्राइस एक्शन के भी बाद। तो ये सबसे जो है इम्पोर्टेंट है, ये इसी के बेस पर हम जो है अपने जो है सेटअप बनाते हैं। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं अपना जो केस स्टडी, हमारा जो नवंबर सीरीज का जो ट्रेडिंग हुआ उसका जो केस स्टडी चल रहा था। तो देखिए नेक्स्ट वीक जो है हमने नाइन्थ फेब को दोबारा से ये जो लैडर स्प्रेड है उसके साथ जो है अपना जो सेटअप बनाया और शुरुआत किया इस वीक का। और आगे देखते हैं नेक्स्ट डे है मार्केट जो है नीचे गिर गया, Banknifty भी काफ़ी नीचे गिर गया। तो उसमें हमें अपना इस जो स्ट्रेटजी में, इस सेटअप में इसको मैनेजमेंट का ज़रूरत पड़ा और हमने ये देखिए मैनेजमेंट भी किया। अपना एक तीसरी जो सेलिंग है वो भी हमने इसमें इंट्रोड्यूस कर दी। अब जो बाइंग है वो पीछे जा चुका है और उसके आगे जो है तीन सेलिंग का ये जो पोजीशन बन गया। नेक्स्ट डे फिर जो है Banknifty जो है ऊपर आ गया और हमें क्योंकि सेलिंग और बाइंग का जो कॉम्बिनेशन है उसमें जो है सेकंड जो फैक्टर है ऑप्शन का जो प्राइसिंग में वो डेल्टा है, डेल्टा को भी मैनेज रखना पड़ता है थीटा के साथ साथ। ऐसा नहीं है कि हम थीटा का बेनिफिट लेने जाए और डेल्टा जो है हमें हर्ट कर दे, तो इस तरह होता है। और मार्केट में भी ये जो उठा पटक है चलता रहता है। और ये देखिए जो मैं चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये देखिए इस दिन जो है हमारा यहाँ पर जो है हमने मैनेज किया और लेकिन ये जो स्ट्रेटजी है लॉस में आ गया। बहुत से जो आप में से जो ट्रेडर होंगे वो कहते होंगे कि हंस जी आप सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट दिखाते हैं, लॉस नहीं हमें कभी दिखाया आपने। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, लॉस तो ट्रेडिंग में होगा ही होगा, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है आपको लॉस लेना आना चाहिए, लॉस की रिकवरी करना आना चाहिए। याद रखिए कि आप कोई भी कोई भी स्ट्रेटजी लगा ले, कोई भी सेटअप लगा ले, वो कितना भी अच्छा हो, market will sooner or later go against you. It will be your skill and ability to handle these situation that will determine your level of success. ऐसा नहीं है कि अगर हम कोई अच्छा स्ट्रेटजी लगा ले तो मार्केट जो है आसानी से हमें प्रॉफिट दे देगा, ऐसा नहीं होता है भाई। मार्केट आपके अगेंस्ट जाएगा ही जाएगा, वो उसी दिन चला जाए, दो दिन बाद चला जाए, चार दिन बाद चला जाए, तो तब आपका जो है असल जो है टेस्ट होगा, तब आपकी स्किल का जो है एक टेस्ट होगा कि उस समय उस सिचुएशन में आप क्या करते हैं, किस तरह अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हैं और किस तरह अपनी उस पोजीशन को जो है मैनेज करते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, अब ये जो स्लाइड देख रहे हैं आप बहुत इंपॉर्टेंट है। Actually the average retail trader knows little or nothing about how to manage or adjust an open strategy or position. This is where 90% of trader get killed. जो सच्चाई ये है कि जो रिटेल ट्रेडर है वो सिर्फ स्ट्रेटजी के पीछे जो है भागते हैं कि मेरे को एक होली ग्रेल स्ट्रेटजी मिल जाए। वो ये नहीं जानते कि जब मार्केट जो है उनके अगेंस्ट जाएगा तो उस स्ट्रेटजी को, उस पोजीशन को किस तरह मैनेज करना है। 90% ऑफ ट्रेडर जो है they have no clue what to do when a position goes against them, so they just take the loss. जैसे अब लॉस हुआ, मैंने आपको अपनी पोजीशन में बताया, तो क्या हमने लॉस बुक किया? नहीं, लॉस नहीं बुक किया। मगर जो ट्रेडर जो है मैनेजमेंट जानता ही नहीं, उसको पता ही नहीं है कि किस तरह अपनी पोजीशन को मैनेज करना है, तो वो तो भाई बुक करेगा ही ना लॉस। इमेजिन कीजिए कि अगर आप imagine making small changes to your position and increasing your odds of making a profit by 90%.
अपनी उसी पोजीशन में आप थोड़ी सी चेंजेस करके और अपने जो प्रॉफिट बनाने की जो आपकी जो प्रोबेबिलिटीज है उसको आप 90% तक जो है बढ़ा सकते हैं। ये मैं आपको अभी रियल में दिखाने जा रहा हूं कि ये जो ट्रेड लॉस में था, आप नेक्स्ट देखिए कि किस तरह वो प्रॉफिट में तब्दील हुआ। नेक्स्ट डे वेडनेसडे को काफी हद तक हमने जो है अपना जो है जो लॉस था उसका जो रिकवरी कर लिया था। और नेक्स्ट थर्सडे को आप जानते हैं एक्सपायरी था, और ये जो थर्सडे के दिन हमने जो है इस ट्रेड में से 200 पॉइंट का जो प्रॉफिट है, 200 पॉइंट का जो प्रॉफिट है वो बुक किया। ये प्रोफेशनल ट्रेडिंग है, नेक्स्ट लेवल का जो ट्रेडिंग है जो मैं आपको ये दिखा रहा हूं। Options management is the secret key in successful option trading that almost no one teaches anywhere. पिछले 10 सालों से हम ऑप्शन पे लगातार जो है अपना जो जब से हमने रिसर्च करना स्टार्ट किया, option trading करना स्टार्ट किया, तो ये 10 साल अगर पीछे जाए तो ये वो समय था जब सी एन बी सी आवाज़ और जी बिजनेस पर भी ऑप्शन की कोई बात ही नहीं होती थी। सिखाने की तो बात ही छोड़ो, टीवी पर भी इसकी बात नहीं होती थी। अब तो खैर थोड़ी बहुत ही जो है इसके बारे में जो स्ट्रेटजी भी बताने वाले जो है वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। लेकिन ये जो स्किल है कि किस तरह अपनी पोजीशन को जो एक मैनेज करना है, वो जो स्किल है हमने भाई इस मार्केट से सीखी है, इस मार्केट से लूज करके सीखी है। हमें ये एक्सेप्ट करने में कोई भी हेजिटेशन नहीं है कि बहुत सा पैसा जो है इस मार्केट में हमने लूज किया है, मगर हर बार जो अपनी जो मिस्टेक्स है उनसे जो है लर्न किया है, धीरे धीरे उसको जो है इम्प्रूव करते गए और फिर ये जो अपना एक सिस्टम जो है डेवलप किया Option management का, तो ये आज एक बहुत बड़ी जो हमारी जो एक पावर है, स्किल है और ये जो की है जिसकी बदौलत ये जो कंसिस्टेंट प्रॉफिट है, ये जो आज सक्सेस आपको नज़र आ रही है, तो इसके पीछे ये जो एक रीज़न है कि जितना ज़्यादा लूज़ किया उतना ही ज़्यादा सीखा और उतनी ही ज़्यादा सक्सेस मिली। और ये जो लर्निंग का प्रोसेस है अभी भी जारी है। मार्केट इज सुप्रीम, डेली हमें जो है कुछ ना कुछ जो नया है वो सिखाती है, बशर्ते आप उसको सीखने के लिए आपका जो माइंड सेट है आप तैयार हो। तो इसके बाद इसके बाद नेक्स्ट वीक फिर ये देखिए हमारा जो स्ट्रेटजी है ट्वेंटी वन को जो स्ट्रेटजी हमने इस्टेब्लिश किया, ये जो शॉर्ट गट दोनों तरफ जो सेल किया, इस बार जो है कुछ मैनेजमेंट करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ा और ये जो प्रॉफिट है रिसेंटली प्रॉफिट जो है ट्वेंटी फर्स्ट को हमने जो है एक्सपायरी से भी एक दिन पहले जो है अपना जो 218 पॉइंट का जो प्रॉफिट है हमने जो है बुक कर लिया था। ये जो Banknifty का स्ट्रेटजी है, इसका जो परफॉर्मेंस रहा नवंबर सीरीज का, तो वो हम देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले फर्स्ट नवंबर को जैसे आपने देखा टू हंड्रेड सिक्सटी पॉइंट का हमने प्रॉफिट बुक किया और उसके बाद सिक्स नवंबर को नेक्स्ट वीक वन सेवेंटी फोर पॉइंट का प्रॉफिट और उसके नेक्स्ट वीक फिफ्टीन नवंबर को टू हंड्रेड थ्री पॉइंट का प्रॉफिट और टोटल सिक्स थर्टी सेवन और अभी लास्ट में जो है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को टू हंड्रेड एटीन पॉइंट का प्रॉफिट और टोटल जो है एट हंड्रेड फिफ्टी फाइव पॉइंट का जो प्रॉफिट बुक किया। और हमारा वैसे मंथली जो टारगेट होता है वो एट हंड्रेड पॉइंट का होता है और उससे ज़्यादा का प्रॉफिट, अपने टारगेट से भी ज़्यादा का जो प्रॉफिट है वो हम अचीव कर चुके हैं। और अब जो बहुत से ट्रेडर हमारे साथ जो ट्रेडिंग कर रहे हैं उनके व्यू आप जानना चाहेंगे कि वो हमारे साथ ट्रेडिंग करके किस तरह महसूस करते हैं। Thanks and it was great working with you, Manjeet Singh Sethi. Next जो है Asha Meena, excellent consistent profit making trading by great option guru. Abir Goswami, yes sir, truly awesome, first time earned something from market with such ease, much appreciated. Uh, ये जो है uh, Venkatesh Iyer, sir ji, I am amazed by your strategy, it is fantastic, no matter the market direction you are always making profits. आगे देखते हैं Jimmy Patel, sir it is wonderful trading and learning experience in this month, so far enjoying learning and earning with you, great. और आगे गुरजशनजीत सिंह है, ये हमारे जो एक नए, बिल्कुल नए, अभी इसी वीक जो है इन्होंने जो है अपना जो ट्रेडिंग है हमारे साथ शुरू किया, तो इनके जो रिव्यू है वो ख़ास तौर पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। I have been trading for last three years but could not get profit from trading. Uh, finally, after watching uh, your video, I try your trading platform and finally I am uh, seeing the real profit. Uh, so thanks a lot. After lots of struggle in trading, I finally reached the right destinations. तो जब इस तरह के रिव्यू मिलते हैं, टेस्टिमोनियल मिलते हैं, तो हमें खुशी भी होता है और एक सेटिस्फेक्शन भी मिलता है कि जिस मिशन के लिए हमने ये जो प्लेटफार्म शुरू किया है, जहाँ पर 95% जो लोग हैं, जो रिटेल ट्रेडर है, वो पैसा अपना लूज़ कर रहे हैं, उनको एक सही रास्ता दिखा सके कि क्या भाई इस मार्केट में क्या चीज़ें काम करती है, क्या चीज़ें काम नहीं करती। तो ये जो Option management है, the skill you really need to generate lifetime income from market. तो अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो ये जो स्किल है ये आपके पास होना ही चाहिए। ये option trading का एक नेक्स्ट लेवल है और इस लेवल पर अगर आप पहुंच जाते हैं, इसको अगर आप सीख लेते हैं, इसके मास्टर हो जाते हैं, तो फिर आप कोई भी सेगमेंट है, ज़रूरी नहीं कि ये Nifty और Banknifty, कोई भी, चाहे वो कोई भी स्टॉक्स है, चाहे वो करेंसी है और चाहे वो कमोडिटी है, तो आप किसी भी सेगमेंट जहां पर ऑप्शन जो है ट्रेड होते हैं, आप कंसिस्टेंट जो है प्रॉफिट कमा सकते हैं। आपने हमारे लास्ट वीडियो में देखा भी होगा कि एक हमारे जो स्टूडेंट है बीनू राज जी, वो कमोडिटी से, क्रूड ऑयल से इन स्ट्रेटजियों के द्वारा जो है वो इनकम कमा रहे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस जो डिस्क्रिप्शन में उसका जो है एक लिंक जो है हम दे देंगे, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। हम जो सोशल मीडिया है वहाँ पर जो है अब पूरी तरह से एक्टिव है और आप हमारे जो नया Telegram CHANNEL है उसको ज़रूर जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। उसका लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर हम डेली बेसिस पे Nifty और Banknifty का जो ओपन इंटरेस्ट का जो एनालिसिस है वो हम पोस्ट कर रहे हैं। तो हम मिलेंगे आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक all the best, take care, bye.